हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे Class 3 की worksheet number 54, जो कि 25 अगस्त 2021 की वर्कशीट है और आज का सब्जेक्ट है English. यहाँ पे आप अपना नाम लिखेंगे और यहाँ आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं worksheet. Good morning students, rise and shine. Let's read a poem, short poem given below. तो यहाँ पे हमें एक छोटी सी पोम दे रखी है, इसको हमें पहले तो पढ़ना है। तो चलिए पढ़ते हैं। One tree, one pond and the bright sun. Singular always stands for one. एक ट्री, एक पॉन्ड यानी कि तालाब और एक चमकीला सूरज। और जो Singular है वो हमेशा एक के लिए खड़ा होता है, यानी कोई भी चीज़ अगर वो एक है तो उसको हम बोलते हैं Singular. ठीक है। Two girls, three bees and many shells on the shore. Plural always stands for two और मोर। तो यहाँ पे दो लड़कियाँ हैं, तीन बी हैं यानी मधुमक्खियाँ हैं और बहुत सारे शेल्स हैं शोर पे यानी कि समुद्र के किनारे पे। और हमेशा हम देखेंगे दो या दो से जो ज़्यादा चीज़ें हैं उनको हम कहते हैं Plural. यानी कि Singular का मतलब होता है कोई एक चीज़ और Plural का मतलब होता है दो या दो से ज़्यादा चीज़ें। ठीक है। Now look at the pictures given below carefully and encircle the word that matches with the picture. तो यहाँ पे हमें कुछ पिक्चर्स दे रखी हैं और यहाँ पे हमें कुछ नाम दे रखे हैं। तो हमें क्या करना है कि सही पिक्चर को उनके सही नाम के साथ मैच करना है। Remember, a singular noun names one person. तो यहाँ पे आपको ये चीज़ याद रखनी है कि जो Singular नाउन है वो एक पर्सन, एक प्लेस या एक थिंग के बारे में बताती है। A plural noun names more than one person, place और थिंग। और जो Plural नाउन है वो एक से ज़्यादा लोगों के बारे में या जगह के बारे में या चीज़ों के बारे में बताता है। ठीक है। अब देखो यहाँ चित्र में कितनी बिल्लियाँ हैं, यहाँ पे सिर्फ एक कैट है, Singular है तो इसको हम बोलेंगे कैट। अब यहाँ पे 1 2 एंड 3, 3 क्लाउड्स हैं तो एक से ज़्यादा है, मतलब ये Plural है, तो इसे हम क्लाउड ना बोल के अब बोलेंगे क्लाउड्स। यहाँ पे देखो कितने एप्पल हैं, यहाँ पे 1 2 3 4, 4 एप्पल हैं तो इसको हम बोलेंगे 4 एप्पल्स। ठीक है। उसके बाद है यहाँ पे शू।
तो अब यहाँ पे देखो, इस पिक्चर में हमें दो जूते दिखा रखे हैं, तो इसलिए इसे हम बोलेंगे शूज़। नेक्स्ट है यहाँ पे एक फूल है, यानी कि सिर्फ फ्लावर। और अगला है रेनबो। अब यहाँ पे एक रेनबो है तो इसलिए इसको हम बोलेंगे रेनबो। ठीक है, इसका मतलब आपको ये समझना था कि इनमें से कौन सा Singular है और कौन सा Plural है। तो Singular यहाँ पे कैट है, फ्लावर है एंड रेनबो है। बाकी सारी चीज़ें Plural में हम काउंट करेंगे, जैसे क्लाउड्स, एप्पल्स एंड शूज़। ठीक है, इसके बाद देखो यहाँ आपके लिए बोल रखा है अगला question, talk time. Dear children, look at the picture given on the right hand side carefully. इस पिक्चर को आपको ध्यान से देखना है। What do you think the monkey and the bear in the picture are talking about? तो आपको क्या लगता है कि ये मंकी और ये बियर आपस में क्या बातें कर रहे हैं? Imagine and create their dialogues. तो उसको सोचिए और उनके डायलॉग को क्रिएट करिए। Say them out loud and write them in your notebook. तो इनकी बातों को ज़ोर ज़ोर से बोलिए और उसके बाद अपनी नोटबुक में लिखिए। You may take the help of your elders too. और इसके लिए आप अपने से बड़ों की हेल्प भी ले सकते हैं। तो चलिए हम देखते हैं ये आपस में क्या बातें कर रहे होंगे। तो देखो, पहले यहाँ पे मंकी बोलता है। मंकी किससे बोलेगा? मंकी बोलेगा बियर से। ये बोलता है can you give me, can you give me a fruit? क्या तुम मुझे एक फ्रूट दे सकते हो? तो यहाँ पे बियर बोलेगा, बियर बोलता है यस, हाँ, these fruits, these fruits are very tasty. तो बियर यहाँ पे मंकी को बोलता है यस, हाँ बिल्कुल, these fruits are very tasty. अब क्योंकि ये फ्रूट्स बहुत ज़्यादा टेस्टी हैं तो ये मंकी को भी दे रहा है और शेयर करके ये दोनों फ्रूट्स को अब खा लेंगे। ठीक है, इसके बाद देखो यहाँ पे आपके पेरेंट्स के लिए सुझाव है कि बच्चों को घर में उपलब्ध वस्तुओं की सहायता से एक और अनेक के उदाहरण दें और उन्हें वस्तुओं को गिनने के लिए भी प्रोत्साहित करें। तो अब बच्चों ये आपका काम है कि आप अपने घर में देखेंगे कौन-कौन सी चीज़ें सिर्फ सिंगल हैं, एक हैं, और कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो एक से ज़्यादा हैं। ये चीज़ें फिर आप अपने पेरेंट्स को बताएंगे और उनसे डिस्कस करेंगे। I hope ये वर्कशीट अब आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आ चुकी होगी। Thank you.